हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से मेरे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज का ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होने वाला है। आज मैं एक ऐसे मशीन का अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू करने वाला हूँ जिसकी ज़रूरत हर घर पे तो नहीं है, बट जिन्हें ज़रूरत है, जिन्हें लेना है, जिन्होंने सर्च किया इस वीडियो को, जो परचेज करना चाहते हैं, उनके लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। ज़्यादा टाइम आपका नहीं लूंगा, सीधे मैं आपको दिखाता हूँ कि वो कौन सा प्रोडक्ट है। तो गाइस देख सकते हो ये रहा वो प्रोडक्ट जिसका मैं आज आपको Unboxing And In-Depth Review बताने वाला हूँ। इसके फीचर्स क्या हैं, इसको यूज़ कैसे किया जाता है, क्या यूजेस है, हर चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो niscomed लिखा हुआ है और ये niscomed का तीसरा प्रोडक्ट है जो मैंने ऑनलाइन परचेज किया है। इससे पहले मैंने इसके दो प्रोडक्ट्स ट्राई कर चुके हैं। मुझे ब्रांड पर्सनली बहुत अच्छा लगा, क्वालिटी प्रोडक्ट्स रहते हैं। सो गाइस ये है एक nebuliser. Nebuliser अगर आपको नहीं पता तो मैं आपको बता देता हूं। जैसे कि बहुत लोगों ना, बहुत लोग जैसे कि अस्थमा के पेशेंट्स होते हैं या फिर जिनको सांस लेने में दिक्कत होती है बहुत बार, या फिर बहुत बार हम लोग हिंदी में बोलते हैं ना कि फेफड़े में पानी चला गया है, लंग्स में पानी चला गया है, सूजन आ गया है, तो उसके लिए मेडिकेशन को डायरेक्टली आपके लंग्स तक पहुंचाने के लिए इस तरीके की मशीन्स काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होती हैं। इसमें आपको लिक्विड मेडिसिन जो आपके डॉक्टर ने प्रिस्क्राइब किया है उसे डाल करके ये मशीन उसको मिस्ट या फिर वेपर बनाता है, जो कि आप आराम से इनहेल करोगे और आपके अंदर आपके लंग्स तक जाता है सीधे मेडिकेशन और बहुत ही रिलीफ प्रोवाइड करता है और directly to the point medicine पहुंच पाता है। तो ये एक nebuliser है, इसमें मेडिसिन डालोगे लिक्विड मेडिसिन, एंड ये मशीन उस मेडिसिन को वेपराइज कर देता है जो कि आप इनहेल करोगे। तो ये आता है niscomed ब्रांड की तरफ से। और इससे पहले मैंने इसका एक बीपी मशीन ट्राई किया था, मेरे पापा के लिए मैंने लिया था, एंड घर पे जिसको भी जरूरत पड़ती है वो ले जाते यूज करते हैं, बहुत ही एक्यूरेट रीडिंग देता है। अगर आपने उस मशीन का अनबॉक्सिंग रिव्यू अभी तक नहीं देखा है ना, तो यहाँ पे I card में आ रहा होगा, जाकर के जरूर देख लेना उस वीडियो को। तो गाइज चलो इसे अनबॉक्स करता हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि इसमें बॉक्स कंटेंट क्या-क्या मिल जाते हैं। सो गाइस बात करें इस बॉक्स की तो आप देख सकते हो इस तरीके का ब्लू कलर का नॉर्मल जो इनका स्टैंडर्ड बॉक्स रहता है उस तरीके से है। यहाँ पे niscomed ब्रांडिंग किया हुआ है, nebuliser, mesh nebuliser, और यहाँ पे इजी टू कैरी क्योंकि बहुत ही छोटे साइज का है, बहुत ही पोर्टेबल है, आप इसे कहीं भी ले जा सकते हो, बैग में भर करके अपने कहीं पे सा, साथ में कैरी कर सकते हो। वन बटन ऑपरेशन, ज़्यादा कुछ झमेला नहीं है, ऑन ऑफ सिर्फ और सिर्फ एक बटन से हो जाता है। ऑटो पावर ऑफ का इसमें आपको फंक्शन भी दिया जाता है। तो चलो बॉक्स को ओपन कर लेते हैं और फिर दिखाता हूं कि आपको इसके साथ क्या-क्या मिल जाते हैं। इस तरीके से बॉक्स ओपन हो जाता है और सबसे पहले हमें मिल जाएगा एक niscomed का thank you note, जिसमें एक क्यूआर कोड भी दिया गया है, जिसे स्कैन करके आप इनके वेबसाइट पे चले जाओगे और बाकी वैरायटी ऑफ प्रोडक्ट्स आप चेकआउट कर सकते हो। इसका आ जाता है अब यूजर मैनुअल। मैं आपको रिकमेंड करूंगा ना कि एक मेडिकल प्रोडक्ट है तो आप एक बार यूज करने से पहले इसे पढ़ लोगे तो ज्यादा बेहतर रहेगा, आप अच्छे से समझ पाओगे कि आपको इसे किस तरीके से यूज करना है। तो जब आप इसे ऑर्डर करोगे आपके घर पे पहुंच जाएगा, तो एक बार जरूर इसे पढ़ लेना, उसके बाद इस मशीन को आप यूज कर सकते हो। यहाँ पे मिल जाता है एक इस तरीके का केबल, ये एक्चुअली यूएसबी ए टू, ये मोटा पिन वाला केबल है जो पहले के फोन्स में आते थे। ये आप किसी भी पावर बैंक में लगा करके इस मशीन को चला सकते हो या फिर मोबाइल चार्जर में लगा के डायरेक्टली डायरेक्ट इलेक्ट्रिसिटी से भी चला सकते हो। एंड ये पिन जो है मोटा वाला ये चले जाता है मशीन के अंदर।
यहाँ पे आपको मिल जाएगा दो पीस मास्क का, एक अडल्ट और एक छोटे बच्चों के लिए दो मास्क दिया गया है अलग अलग। और यहाँ पे रिकमेंड ये किया जाता है ना, एक पर्सन का एक मास्क रखना। अगर मैं एक यूज करूंगा ना तो मेरे घर पे मैं उसे किसी और को यूज करने नहीं दूंगा, वरना क्रॉस इन्फेक्शन हो सकता है। इसलिए आप अपना एक मास्क रख सकते हो, बार बार आपको फेंकने की जरूरत नहीं है। आप डिसइंफेक्ट करके गर्म पानी से वॉश करके अपने लिए दोबारा अपना वाला यूज कर सकते हो जितना बार आप चाहो, लेकिन सेम मास्क, अपना ही वाला मास्क किसी और को यूज करने मत देना। सो आ जाता है हमारा ये मेन प्रोडक्ट, बाकी बॉक्स खाली है, इसे रखते हैं साइड। सो गाइस देख सकते हो ये रहा वो मशीन niscomed का mesh nebulizer. बहुत ही छोटा सा है, पोर्टेबल सा है, मेरे हाथ पे आप देख सकते हो आ रहा है, मेरे हाथ मेरे पाम के साइज का है करीब करीब, एंड फुल वाइड बॉडी है, बहुत ही स्ट्रॉन्ग बिल्ड लग रहा है। अगर फिजिकल ओवरव्यू की बात करूं तो इस तरीके से आपको फ्रंट में ऑन ऑफ का बटन मिल जाएगा, इसी से आप सिंगल ऑपरेशन कर सकते हो। niscomed के ब्रांडिंग है और nebuliser लिखा हुआ है। ऊपर में आपको ये माउथ पीस मिल जाएगा जिससे ये लिक्विड जो वेपराइज होगा वो निकलेगा और इसी में आपको मास्क को लगाना है, वो मैं आके आपको वीडियो में दिखाने वाला हूं। ऊपर आपको एक लिड मिल जाएगा जिसे आप पीछे इस तरीके से कुछ ओपन करोगे तो ये खुल जाता है एंड इसके अंदर आपको लिक्विड मेडिसिन को डालना पड़ता है। इस पे आपको एक वॉशर की तरह रबर का रिंग मिल जाएगा, तो आपका जो मेडिसिन है चू के गिरेगा नहीं इससे। अगर आप इस मशीन को हॉरिजॉन्टली भी रखते हो ना या फिर वर्टिकल भी रखते हो तो आपका मेडिसिन गिरेगा नहीं। साइड्स की बात करूं तो साइड्स बिल्कुल प्लेन है एंड बैक की बात करूं तो बैक में आपको एक पुश का बटन दिखता है। जैसे आप इस पुश बटन को पुश करोगे ना तो आपका ये जो हेड है ये इस तरीके से निकल के अलग हो जाता है, ताकि आप इसे आराम से क्लीन कर पाओ। फिर से लगाना है तो आपको बस इसे यहाँ पे रख के स्लाइड कर दोगे तो ये कट से साउंड करेगा एंड ये लॉक हो जाता है। नीचे कुछ बार कोड है और यहाँ पे आपको सॉकेट मिल जाएगा इस केबल को लगाने के लिए, ताकि आप इसे इलेक्ट्रिसिटी या पावर बैंक से यूज कर पाओ। आ जाते हैं गाइस मशीन के सबसे नीचे, तो यहाँ पे एक आपको ढक्कन की तरह मिलेगा, फ्लैप मिलेगा, जिसमें लिखा हुआ है पावर रेटिंग्स जो भी है फाइव वोल्ट्स, डीसी फाइव वोल्ट पे ये काम करता है। एंड यहाँ पे डबल ए अल्कलाइन बैटरीज भी आप लगा सकते हो। इस तरीके से आप इसे ओपन करोगे तो ये रहा, इसमें आपको दो बैटरीज डालने के स्लॉट मिल जाएंगे। अल्कलाइन बैटरी डलता है, नॉर्मल आप जो दस पांच रुपए की बैटरी आती है वो नहीं, ड्यूरासेल आप डाल सकते हो, अल्कलाइन बैटरी याद रखना। सो गाइस इस मशीन से रिलेटेड कुछ सेफ्टी मेजर्स है जो आपको यूज करनी है। पहला चीज, जब भी आप इसमें कुछ मेडिकेशन डाल के यूज करोगे ना तो सेम मेडिसिन को कोई और यूज ना करे, ये चीज ध्यान रखना। ये नहीं कि इस पर थोड़ा बचा हुआ है तो कोई और भी यूज कर ले, नहीं, उसे आपको क्लीन करना पड़ेगा, लिड को ओपन करना एंड इससे आप अच्छे तरीके से डिसइंफेक्ट कर लेना एंड फिर उसके बाद इसे दोबारा आप लगा करके यहाँ पे नया मेडिसिन डालना जो भी यूज करना चाहते हो। जब भी आपको इस पे बैटरी यूज करना है ना तो हमेशा याद रखना कि सेम कंपनी का बैटरी यूज करो। अल्कलाइन बैटरीज यूज होगा 1.5 वोल्ट्स का दो पीस। एक बार अगर आप इसमें न्यू बैटरी डालोगे तो कंटिन्यूअसली वन आवर तक ये मशीन उस पर वेपराइज क्रिएट कर सकता है, वेपर बना सकता है। तो एक घंटे तक लगातार आप इसे यूज कर सकते हो एक नए सेट ऑफ बैटरीज पे। ये वाटरप्रूफ नहीं है तो जब भी आप इसे क्लीन करोगे तो पानी पे इस पे मत ले जाना, वरना मशीन खराब हो जाएगा।
देखना कि मशीन के बॉडी पे पानी बिल्कुल ना लगे, लिड को आप क्लीन कर सकते हो। सो गाइज अभी मैं मार्केट पे गया और मैंने ये वाला मेडिसिन लेकर के आया है मार्केट से, मेडिकल शॉप से, और इसके यूजर मैनुअल पे साफ साफ लिखा हुआ है कि इसको आप इसके अंदर पानी डाल के उसको वेपराइज करने का, स्टीम करने का कोशिश मत करना, वरना ये मशीन खराब हो सकता है। इसलिए जो मेडिसिन आता है कुछ इस टाइप का, आपको इस तरीके के मेडिसिन को यूज करना है। इस मशीन को ऑपरेट करने के लिए आपके नॉर्मल बैटरी सफिशियंट नहीं रहेंगे, तो मैंने मार्केट गया और मैंने एक इस तरीके का ड्यूरासेल का ये वाला बैटरी परचेज करके लेके आया है, ड्यूरासेल छोटा पावर। इसलिए मैंने खरीदा ना क्योंकि आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा हुआ है अल्कलाइन बैटरी और इसके यूजर मैनुअल पे भी लिखा हुआ है कि ये अल्कलाइन बैटरीज पे ही वर्क करता है। इसे ऑन करके यहाँ पे डाल देंगे पॉजिटिव एंड को, यहाँ डाल देंगे नेगेटिव एंड को, यहाँ पे आप देख सकते हो। चलो इसे बंद कर देते हैं एंड अब ये रेडी टू गो है, ओपन कर लेते हैं और इस तरीके का ये मेडिसिन है, तो एक को तोड़ करके यहाँ पे डाल देते हैं एंड उसके बाद लेड को इस तरीके से बंद करके यहाँ पे आपको लॉक कर देना है। तो चलिए दोस्तों मैं आपको यूज़ करके दिखाता हूँ, इसे ऑन कर लेते हैं और यहाँ पे देखो स्टार्ट करते ही यहाँ पे कितना अच्छा ये मिस्ट बनाना, वेपर बनाना शुरू कर चुका है, जिसको आप इनहेल कर सकते हो एंड काफ़ी ठंडा ठंडा मुझे फील हो रहा है। फिर बंद कर दोगे इस तरीके से लॉन्ग प्रेस करके तो यहाँ पे ये बंद हो चुका है। तो इस तरीके से आपको इनहेल करना पड़ेगा। मैं आपको टेस्ट करके दिखाता हूँ आगे। सो गाइज आपने देख लिया इस मशीन में कैसे मैंने मेडिसिन डाला, बैटरी डाला और किस तरीके से काफ़ी अच्छे क्वांटिटी में मिस्ट को प्रोड्यूस कर रहा है। बस आपको स्विच ऑन करते ही आप देख सकते हो अच्छे खासे क्वांटिटी में ये बहुत ही अच्छे तरीके से, बहुत ही लंबे तरीके से स्प्रे कर रहा है बहुत दूर तक। एंड चलो मैं दिखाता हूँ आपको किस तरीके से इनहेल करना पड़ता है। लॉन्ग प्रेस करोगे तो ये बंद हो जाता है, दो सेकंड प्रेस करोगे तो ऑन हो जाता है, ऑन हो चुका है। फिर दो सेकंड प्रेस करोगे तो ये बंद हो जाता है, कुछ इस तरीके से। बहुत ही पोर्टेबल है, बहुत ही अच्छा क्वालिटी का है, बहुत ही स्ट्रांगली बिल्ट है। मैं लेके दिखाता हूँ आपको, बस इसे आपको ऑन करना है इस तरीके से। आपको इसे इनहेल करना है जिस तरीके से आपको प्रिस्क्राइब किया जाएगा आपके डॉक्टर के थ्रू। तो आपने देख लिया गाइस इस वीडियो पे इसका अनबॉक्सिंग, ये क्या चीज़ है, nebuliser है, कहाँ काम आता है, कौन यूज़ करते हैं, कैसे यूज़ करते हैं, किसके थ्रू चलता है। बहुत ही अमेजिंग सा, बहुत ही डिटेल्ड वे में मैंने इस वीडियो को बनाने का कोशिश किया है ताकि जिनको भी परचेज करना है ना, तो आपको ये वन स्टॉप सॉल्यूशन रहे आपके लिए वीडियो। इस वीडियो में आपको हर एक चीज़ इस nebuliser के बारे में या फिर ऐसे nebuliser के बारे में पता चल सके, इसलिए इस वीडियो को मैंने बहुत ही मेहनत से बनाया है। अगर पसंद आया हो तो ज़रूर कमेंट करके बताना, लाइक करना मत भूलना। तो चलो इसे यहाँ पे लगा देते हैं पावर बैंक में एंड दूसरे एंड को लगा देंगे हमारे मशीन के बैक वाले पोर्शन में। इसमें लगा देंगे इस केबल को एंड अब देखते हैं कि ये पावर बैंक से चलता है यानी यहाँ पे आप बैटरीज देख सकते हो, मैंने बैटरीज निकाल के रख दी हैं। दो सेकंड प्रेस करेंगे और ये ऑन हो जाता है।
तो आप देख सकते हो ये, ये पावर बैंक से भी सिमिलरली काम कर रहा है, जैसा भी आप देख सकते हो। अच्छा खासा यहाँ पे स्प्रे है, ये रहा। यहाँ पे आपको ज़्यादा अच्छे से दिख रहा होगा कि इसका थ्रो बहुत ही अच्छा है। ये रहा, बहुत ही अमेजिंग लगा मुझे ये मशीन, जिससे आप पावर बैंक से भी चला सकते हो, तो आपको इसके बैटरीज को बदलने की टेंशन नहीं रहने वाली है, आपको ज़्यादा हेक्टिक नहीं होने वाला। अगर आपके पास पावर बैंक आजकल हर किसी के पास ऑलमोस्ट होता ही है, नहीं है तो आपको मैं इसका लिंक डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में। एक हज़-, एक हज़ार के अंदर आता है, बहुत ही बेहतरीन पावर बैंक है। तो इस तरीके के आप पावर बैंक रख सकते हो। अगर आप बैटरी अफोर्ड कर सकते हो बार बार चेंज करना, तो बैटरी से भी आप यूज़ कर सकते हो या फिर इलेक्ट्रिसिटी से भी यूज़ कर सकते हो। तीनों के ऑप्शंस आपको दिए गए हैं। बहुत ही वर्सेटाइल मशीन है ये। अगर ये मशीन लेना चाहते हो ना, परचेज करना चाहते हो तो बिल्कुल खरीद सकते हो। डिस्क्रिप्शन में आपको बेस्ट लिंक्स मैं डाल दूंगा, आप जहां से भी मन करे आप परचेज कर सकते हो। बहुत ही यूजफुल है, बहुत ही आपका काम आने वाला है। घर पे जितने भी लोग हैं, छोटे बड़े, खुद के लिए, किसी के लिए भी आप इसे लेकर के रख सकते हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो जरूर एक लाइक कर देना एंड कमेंट करके बताना आपको ये वीडियो कैसा लगा। शेयर करना इस वीडियो को जाते जाते हो, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना इसी तरीके के इंटरेस्टिंग अनबॉक्सिंग एंड रिव्यूज देखने के लिए। फिर मिलते हैं जल्दी, अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।